सो जेहि सुमिरत सिद्धि होय, अगन नायक करिवर बदन। करहु अनुग्रह सोई, बुद्धि राशि शुभ गुण सदन। अमुक होहि बाचाल, पंगु चढ़ गिरिवर गहन। अजासु कृपा सदयाल, करहु कृपा मर्दन मयन। अजासु कृपा सो दयाल, द्रवौ सकल कली मल दहन। बंदौ गुरु पद कंज, कृपा सिंधु नर रूप हरि। महामोह तम पुंज, जासु बचन रवि करनि कर। अशांतं शाश्वतं प्रमेयमनघं निर्वाण शांति प्रदम। ब्रह्मा शंभु फणीन्द्र सेव्यमनिशं वेदांत वेद्यं विभुम्। रामाख्यम जगदीश्वरम सुरगुरु माया मनुष्यम हरिं। वंदेहं करुणाकरम रघुवरं भूपाल चूड़ामणि। जय श्री राम, जय श्री राम। देखें, प्रभु श्री राम जी के स्वरूप का वर्णन इसी एक श्लोक के अंदर पूरी व्यवस्था है। शांत हमेशा, सनातन, सनातन माने जिनका कभी आदि और अंत नहीं है। अप्रमेय, माने प्रमाणों के परे, उनकी तुलना आप किसी से भी नहीं कर सकते। निष्पाप, वे पाप कभी नहीं कर सकते, कभी नहीं। ठीक। मोक्ष रूप, मोक्ष रूप माने अपरा शक्ति के बाहर, जीभ, नाक, आंख, कान, चमड़ा, मन, बुद्धि, अहंकार और तर्क, इसके परम शांति देने वाले, शांति नहीं परम शांति। ब्रह्मा जी, शिव जी और शेष जी से निरंतर सेवित, माने ये सभी निरंतर सेवा करते, वेदांत के द्वारा जानने योग्य, इनको साधारण प्रकार से नहीं जाना जा सकता। सर्वव्यापक माने हर जगह, हर जीव के अंदर है। देवताओं में सबसे बड़े ब्राह्मण वृंद के एकमात्र देवता, ठीक ना। हर ब्राह्मण को शिव स्वरूप होना चाहिए, ब्रह्मा विष्णु स्वरूप होना चाहिए। तपस्वी जीवन होता है ब्राह्मणों के लिए। ये सब जो है कि लाव लश्कर और दिखावे का जीवन वेदों में नहीं बताया गया भैया, ठीक ना। माया से मनुष्य रूप में दिखने वाले, समस्त पापों को हरने वाले, करुणा की खान, बोला नहीं चुन्ना के खान, पथरे के खान, यही जो है करुणा के खान, रघुकुल में श्रेष्ठ तथा राजाओं के शिरोमणि श्री राम कहलाने वाले जगत के ईश्वर की मैं वंदना करता।
ठीक ना। और देखें स्थिति है कि यह जो लीला स्थली है इसमें मात्र देवता और असुर बस इन्हीं के बीच में खींचातानी होता है, इन्हीं के बीच में मात्र खींचातानी हो रहा, और वो है इच्छा रहित। जब भारी विपत्ति आई, जब ब्रह्मा जी तक स्तुति करने लगे, ठीक ना, तब वो आएंगे, क्यों नहीं आएंगे भाई, ये ने। तो तो देखें, प्रभु आए और बताए कि अब डरो नहीं, हम आएंगे और माता कौशल्या जी और दशरथ जी के घर में अंशों सहित आएंगे और पृथ्वी का भार दूर। तो हम लोग दोहा नंबर एक सौ सत्तासी पर रुके थे और दोहा रहा कि निज लोक ही बिरंचि गे अदेवन यही सिखाई, बानर तनु धरि धरि मही हरि पद से वहु जाई। देवताओं को यही सिखाकर कि बानरों का शरीर धर धर कर तुम लोग पृथ्वी पर जाकर भगवान के चरणों की सेवा करो। इतना कह करके ब्रह्मा जी अपने लोक यानी सत्यलोक को चले। सत्यलोक में ब्रह्मा जी रहते हैं, तो फिर ब्रह्मा जी झूठ तो नहीं बोल सकते है। सत्य ब्राह्मण का परम धर्म है, सत्य ब्राह्मणों का। अहिंसा प्रत्येक प्राणी का धर्म है, झूठ कभी धर्म नहीं हो सकता। लेकिन ब्राह्मण कुल मिला है तो वहां झूठ का एक अंश भी अगर है तो बहुत कलंक है, वह मात्र।
तो जब चले गए ब्रह्मा जी सतलोक, तो गए देव सब निज निज धामा, और भूमि सहित मन कहूँ विश्रामा। सब देवता अपने अपने लोक को चले गए और धरती माता सहित सबके मन को शांति मिली। जो कछु आयसु ब्रह्मा दीना, हर से देव विलंबन कीना। और ब्रह्मा जी ने जो कुछ आज्ञा दिए उससे देवता बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने वैसा करने में देरी नहीं की। माने तुरंत वो धरती माता धरती के गोद में आकर के अपना जो है शरीर धारण कर लिए। देवता भी शरीर धारण कर लेते, लेकिन वह एक निश्चित सीमा के लिए, वो ऐसा नहीं कि जैसे हम लोगों की तरह
हाँ महाराज, हमेशा के लिए नहीं।
नहीं, हाँ, लेकिन धारण करते हैं। तो बनचर देह धरी क्षिति माही, अयतुलित बल प्रताप तिन्ह पाही। पृथ्वी पर उन्होंने बानर देह धारण कर ली और उनमें अपार बल और प्रताप था। ठीक है, ऐसा ही समझ लो जैसे हवा का ताकत के ये ताकत की के रोक पाई? <laughs> हवा के ताकत से ही तो देखा है कुछ सुनामी आ जाला। पानी के ताकत की के रोक पाई? इनमें कोई ताकत लगा पाई आगे के ताकत के? तो सबके लिए देवता है, ठीक ना। तो सभी सूरवीर हैं, सभी सूरवीर हैं। गिरि तरु नखया युद्ध सब बीरा, हरि मारग चित वही मति धीरा। सभी सूरवीर हैं। पर्वत, वृक्ष और पहाड़, ओ नाखून, पर्वत कल्याण हो भाई, कल्याण हो, आराम से आराम से। आज मल्ला नहीं जमाई ले ले आए, चलो बैठ जाओ।
नहीं महाराज जी, जमाओ तो
<laughs> ठीक, नहीं थोड़ा सा पैर लड़खड़ा है ना,
नहीं, पैर हमार लड़खड़ात हो कल है
चलो ठीक, अब बैठो आराम से। तो
उनके जीवन में कुछ नहीं किया।
चलो ठीक है, अब तो ध्यान दें।
इनके अस्त्र क्या हैं? पर्वत, वृक्ष और नख। और वे धीर बुद्धि वाले बानर रूप देवता भगवान के आने की राह देखने लगे। ठीक ना? कल्याण हो भाई, कल्याण हो। सजने होली पर नया नया कुर्ता बनवाया है, समझ में आवता है। चलो
ये हम लोग का कुर्ता बहुत पुराना है, बहुत पुराना।
हाँ चलो ठीक बा, तो पतो साफ करके नया बनाए बा। चलो अब अब यहाँ अब तो सब लोग भगवान के आने की राह देख रहे। देखो, बुद्धि अगर पवित्रता की ओर जब बढ़ता तो एक जगह जा करके बुद्धि एकदम धीर हो जाए चाहिए। कहा? राम काज करिबै को आतुर, प्रभु का सेवा करे के जितना मौका मिल जाए बस वही में जो हो मन लगे। बाकी संसार में शरीर रहे लेकिन मन न रहे, एकदम पक्का बात। तो गिरि कानन जहां तहां भरी पूरी, रहे निज निज अनिक रचि रूरी। कहते हैं कि वे बानर पर्वतों और जंगलों में जहां तहां अपनी अपनी सुंदर सेना बनाकर भरपूर छा गए। ठीक ना? अब शिव जी कहते हैं कि यह सब रुचिर चरित मैं भाखा, अब सो सुनहु जो बीच ही राखा। कहते हैं यह सब सुंदर चरित्र मैंने कहा पार्वती, और याज्ञवल्क्य जी कह रहे हैं कि यह सब सुंदर चरित्र मैंने कहा भारद्वाज जी, और आप लोग भी वही बात सुन रहे हैं, आप लोग अलग से, क्योंकि माता भवानी के ही अंश हैं, इसमें भी कोई दो राय। कहते हैं कि अब वह चरित्र सुने जिसे बीच में ही छोड़ दिया था। ठीक ना?
अब यहाँ तक तो रहा भगवान के अवतार लेने के कारण। तो कारण में देखो कितना कारण बना और अंतिम तक ब्रह्मा जी तक के सोचा के पड़ेगा नहीं, माने पूरा ब्रह्मांड के स्थिति। अब एक अब यहाँ अगर रोक लेबे, अभी कलयुग लड़के बा तभी काम हो जाई। ध्यान दे, उनमें अंगुली नहीं डाले के लड़कों की तरह दिक्कत बा, फंस गा बा न। ठीक। कान, मन, बुद्धि और चित्त चारों एक अवस्था में हुए के चाहिए, तब तो भगवान की कथा सुने। ठीक। तो देखा वो यहाँ तक तो कारण होएगा और कारण में समझ में आ गल कि जब जब ज्यादा व्यवस्था जब कोई के संभाले, जब शिवो जी नहीं संभाल पावत है तब तो राम जी के आवे के यह ने काहे कि लीला उनका रुके वाला नहीं बा, ये एकदम पक्का प्रमाण। तो अब देखो, अब यहाँ से अब बात होता प्रभु के अवतार। तो अवधपुरी रघुकुल मणि राऊ, वेद विदित तेहि दशरथ नाऊ। अवधपुरी में रघुकुल शिरोमणि दशरथ जी नाम के राजा हुए, जिनका नाम वेदों में विख्यात है। जे वेद पढ़े हुए तो उसे कहबा तोरे वेद में राजा दशरथ का नाम आवला कि नहीं, तो बताइए आवला। ठीक ना। तब वो सब जो है देखो सबसे बड़ा पुण्यात्मा वो नहीं रहे नहीं केकरे के यहाँ राम जी जैसा लड़का पैदा बायन बायन को सरजू भाई।
अरे नहीं।
तो देखिए राजा दशरथ जी क्यों वेद गाते हैं, कोई भी किसी का यश क्यों गाएगा? जब ओके समझ में आई और ओकर भाव में शांति पवित्रता जब आई, हम्म तो धर्म धुरंधर गुण निधि ज्ञानी, हृदय भगति मति सारंग पानी।
राजा दशरथ जी धर्म में धुरंधर, माने उनके द्वारा ऐसा कोई कर्म नहीं कर्म ही नहीं होता था जो कि अधर्म का हो। एक भी कर्म अधर्म का। गुणों के भंडार और ज्ञानी थे। गुणों यानी सद्गुणों के भंडार और और उनके हृदय में सारंग धनुष धारण करने वाले भगवान की भक्ति थी। सारंग धनुष वही श्री राम जी के धनुष का नाम रहा। तो उसी भगवान की हृदय में भक्ति थी। <clears throat> तो मनुष्य को ऐसा ही होना चाहिए, सद्गुण हो, धर्म के रास्ते पर हो, ज्ञानी हो। ज्ञान इतना बा कि सब अंदर से एक हो, दू, दूठे कोई हो, इतने में ज्ञान बा बस। और इतनो ज्ञान नहीं लोग लोग को हो सकता।
हाँ महाराज, हम तो कारण
बाबूजी बन के ठगबे बा। <laughs> और ऐसे भगवान की भक्ति थी और उनकी बुद्धि उसी में लगी रहती थी। ठीक ना, उनकी बुद्धि मात्र भगवत भाव में ही लगी। और देखें, <clears throat> Shiv जी की वाणी है या झूठ नहीं हो सकती। शिव जी सत्य का प्रमाण है। प्रमाण मतलब है गिनती गिनल एक से तो कहाँ जाके खत्म होला? सौ पर। तो सत्य बदे शिव जी सौ है, कौन का है सौ। तो अगर शिव जी का अगर कोई सेवक कहा था तो ओकरे जीवन में झूठ के जगह कहीं न हुए के, अगर झूठ के कहीं जगह बा तो उस शिव जी का सेवक। यह न कहा भुसुंडी जी, साफ साफ बात बा। तो सेवक कहाँ बा? ध्यान दे। तो कोई कहे महाराज हमें मनई है, तो क्या मनई है तो मनई का शरीर ये बने, सेवक नहीं है। मनई के शरीर तो दिखाता, तो शरीरिया दिखाए से क्या हो जाए। और सत्य के के धारण कर पाई? जेकर छ के अंदर मन न हो, लगाओ शरीर, पत्नी, पुत्र, घर, धन और जमीन, ये छह से कोनो लगाव। लगाव का मतलब कि लालच,
हाँ महाराज, लालच ना हो।
लालच सेवा बदे बा, सेवा में कोनो दिक्कत, लेकिन लगाव के जगह माने निष्काम भाव। हाँ। तो देखें, कौशल्यादि नारी प्रिय असब आचरण पुनीत, अपति अनुकूल प्रेम दृढ़ हरिपद कमल विनीत। उनकी राजा दशरथ जी की कौशल्या जी, कैकेयी जी और माता सुमित्रा जी, ये तीन प्रिय रानियां थी जो कि सभी पवित्र आचरण वाली थी। बस बैठ बैठ जा बैठ जा आराम से, अरे कल्याण हो भाई, बस बैठ जा बैठ जा, ठीक ना, तो ध्यान दे, बस बैठो। बीरबल भाई कल्याण हो भाई, शरीरिया क्या भारी करत है,
मिठाई खा
है
हो जाता था।
नहीं हो कैसे जाता, ध्यान दे, बहुत सही समय प्यार है। महाराज दशरथ जी के जो तीनों रानी हैं वे सभी पवित्र आचरण वाली हैं और बड़ी विनम्र और पति के अनुकूल चलने वाली थी। माने उनकर मन भी पति में, शरीर भी पति में और वाणी भी पति के अनुकूल, तीनों का, ठीक ना। और श्री राम जी के चरणों में उनका दृढ़ प्रेम था। दृढ़ प्रेम का मतलब क्या होगा कि मात्र प्रभु ही सबका जो है आत्मा है, अलग से कोई हो, ई दृढ़ करे के पड़ेला। जैसे प्रकार के स्थिर करबे तब ना सही वृत्ति बनी। तो ई व्यवस्था जब दृढ़ कर लेबे, शिव जी का भी आत्मा है राम जी, ब्रह्मा जी विष्णु जी सब जने उन्हीं से जो हो वही है अजन्मा अद्वैत अखंड ब्रह्म, अलग से कोई।
तो यहाँ तक तो रहा, लेकिन अभी संसार हो इनमें जो ना अगर कोई के लड़का ना हो ना तो सब बड़ा दुखी रहला। वैसे ही बीरबलो भाई दुखी रहे, फिर लड़का भैल तबो नहीं सुखी भैल, काहे कि काम बढ़ गया ना। ठीक। तो एक बार भूपति मन माही, भय गलानी मोरे सुत नाही। तो एक बार राजा दशरथ जी के मन में बहुत बड़ी ग्लानि हुई और जौने समय कि हमरे एको बेटवा नहीं बा, और जौने समय ग्लानि भयल वो समय दशरथ जी का उम्र रहा साठ हजार बरिस, साठ हजार बरिस। ये सब रहस्य के जाना तब समझ में आल कि हमरे लड़का, ठीक ना। पहले बताओ तो पाप अगर छोड़ दे, अब ही ना सरजू भाई के देखा था ना, अब वही रास्ता मिल जाई। अगर चाहे तो पाँच सौ दंड बैठकी और पाँच सौ सपाटा और पाँच किलोमीटर के दौड़ में एक नंबर प्राप्त करिए। तो देखा ऐसे लगत तो बा कि ऐसे नहीं हो सकत होला। मन पवित्र करके जितना जौने भाव में स्थिर होबे शरीर के रूप रेखा उसने हो जाए।
एक है महाराज जी, फौजा सिंह पंजाब के।
ध्यान दे, ठीक ना। जब भगवान की चर्चा चले तो उनमें अलग से कुछ करे के जरूरत नहीं बा। ठीक। तो गुरु गृह गयउ तुरत महिपाला, चरण लागी करी विनय विशाला। तो जब ग्लानि भल तब गुरु वशिष्ठ जी के यहाँ तुरंत राजा दशरथ जी पहुंचते और उनके चरणों में प्रणाम करके बहुत विनय करते और निज दुख सुख सब गुरु ही सुनायऊ, और कही वशिष्ठ बहु विधि समुझायऊ। राजा जी, राजा दशरथ जी अपना सब सुख दुख गुरु जी को सुनाए और गुरु वशिष्ठ जी ने उन्हें बहुत प्रकार से समझाए। तो ध्यान दे, यदि मन में कोनो बात हो तो वो खाली गुरु जी से ही कहे के चाहिए। ये संसार में अगर कोई से कहबे न तो वो सोची कि अच्छा ये चीज में फसल बान तो मैं हम इन्हें कुछ ऐसा बात बनाई जोने में हमरो फायदा। तो कपट के जाल में कामना अगर आयल कोनो तो गुरु, पवित्र गुरु के अलावा अगर कहीं भी बात ले जाता है तो वो पटाई मतलब कपट करी। जैसे राजा प्रताप भानु के देखले न, लालच अगर न भालो तो कोई भी धरती पर अगर ये कहे कि तुम्हारी काम हम करा दे तो कहीं दिया दे, कोई अगर लालच देता तो वो समझ लो वो कपटी बा, वो संत नहीं। कुछ भी या मुक्ति दिया दे समझले, या रिद्धि सिद्धि दिया दे, या सोना बनाई सिखा दे, ई सब मात्र पाखंड बा, इनमें कोनो मतलब उस संत के व्यवस्था नहीं। तो गुरु जी से बात बता सकते हैं। तो कहते हैं गुरु वशिष्ठ जी कि धीरज अधरहु धीर होई हही सुत चारी, अत्रिभुवन विदित भगत भयहारी। अब ध्यान दें, कहते हैं कल्याण हो भाई बद्री भाई, कहते हैं राजन धीरज धरो, तुम्हारे चार पुत्र होंगे जो तीनों लोकों में प्रसिद्ध और भक्तों के भय को हरने वाले होंगे। देखो कहाँ बा, अब कहाँ डर रहा था मोहन भाई। अब मोहन जी पक्का पक्का बनल कि भाई कितना सीढ़ी चढ़ाल बा। अब जब बीरबल भाई के चढ़ा देवे तब काम हुई, तब मान। अब चढ़ा ले, क्या है कि अब देखो ना, इतना आप लोग पहले संकेत खाली जान ले। समुद्र डाक के जाने, समुद्र डाक के कल्याण हो भाई, कल्याण हो। सुबेलू पर्वत तक पहुंच गल बा व्यवस्था, ठीक है। अब वह पानी डाले के बाद, हाँ ठीक। तो कहते हैं गुरु वशिष्ठ जी कि राजन धीरज धरो, तुम्हारे चार पुत्र होंगे जो तीनों लोकों में प्रसिद्ध और भक्तों के भय को हरने वाले होंगे। तो यहाँ प्रश्न आई, यहाँ प्रश्न आई कि उन्हें कैसे पता गुरु वशिष्ठ जी के? तो उन्हें ब्रह्मा जी के बेटवा, और अभी आकाशवाणी भयल है, है ना? तो जब बाबू के पता बा तो बेटवा के ना पता रही। ठीक। तो श्रृंगी ऋषि वशिष्ठ बुलावा, अपुत्र काम शुभ यज्ञ करावा। भगति सहित मुनि आहुति दीन्हे, प्रगटे अग्नि चरु कर लीन्हे। तब गुरु वशिष्ठ जी श्रृंगी ऋषि को बुलवाए और उनसे शुभ पुत्र कामेष्टि यज्ञ कराए और मुनि के भक्ति सहित आहुतियां देने पर अग्निदेव हाथ में चरु यानी हविष्यान्न खीर लिए प्रकट हुए। ठीक बने राम सकल भाई बैठ जा, कुछो करे के जरूरत नहीं बा। कैसे प्रकट हुए? हविष्यान्न खीर लिए हुए प्रकट किए। अरे कल्याण हो प्रभु, बस विराजा। अब तो देखा रामदास जी बन गया बहन, पक्का पक्का। अब बैठ जा, भगवान की कथा सुनो, ठीक ना? हरिओम हरिओम। तू तो अंदर बैठाया है, कहाँ अब दिक्कत बा? ठीक। तो <clears throat> जो वशिष्ठ कछु हृदय विचारा, सकल काजु भा सिद्ध तुम्हारा। अग्निदेव, अब देखिए अपनी जो अंदर की स्थिति है गुरु को बताए, तो गुरु अगर उचित समझेंगे कि यह कार्य हो, ठीक ना, तभी वो कर्म कराएंगे। अगर गुरु को लगता है कि नहीं यह उचित नहीं है, तो फिर वह कार्य, हाँ, वो समझाएंगे। तो चूंकि अब देखिए बता रहे हैं, अग्निदेव प्रकट होते हैं और <clears throat> Dasharath जी से कहते हैं कि वशिष्ठ जी ने हृदय में जो कुछ विचारा था, हे राजन, तुम्हारा वह सब कार्य सिद्ध हो जाए।
यह हबि बाटी देहु नृप जाई, जथा जोग जेही भाग बनाई। कहते हे राजन, अब तुम जाकर इस हविष्यान्न पायस को, खीर को, जिसको जैसा उचित हो वैसा भाग बनाकर बांट दो। तब यह दृश्य भय पावक, असकल सबहि समुझाई। अपरमानंद मगन नृप, हरस न हृदय समाई। <clears throat> उसके बाद अग्निदेव सारी सभा को समझाकर अंतर ध्यान हो जाते और राजा दशरथ जी परमानंद में मग्न हो गए और उनके हृदय में हर्ष समाता न था। अब देखें, <clears throat> धर्म धुरंधर है, ज्ञानी है और सारंग धनु धनुष को धारण करने वाले श्री हरि के चरणों के भक्त हैं। तो जैसा भाव रहेगा वैसा ही पुत्र उत्पन्न। इसलिए भाव को पवित्र करना परम आवश्यक होता। पत्नी हमेशा पति के अनुकूल हो और आप जितना अच्छा भाव रखेंगे उतना अच्छा वंश आपको। लेकिन इनमें सब उल्टा हो गया अब आए समय। ये नहीं कहीं हम तुझसे कमाएगा खरीद के लिए अलग का हमारे पास नहीं, थोड़ा नमक लेती है
नमक।
ठीक। तो अभी कलयुग का प्रभाव बा, कोई के में गलती नहीं बा। हीरा भाई, अब हीरा बने में कितना देरी बा?
हाँ गुरुजी, अब देरी नहीं हो गुरुजी।
हाँ, क्या है कि अब भाव एक बार है, ठीक ना? हाँ, तो अब देखिए, अब समझ गए, इतना पता है माता कौशल्या को तो सब पता है। तो तब ही राय प्रिय नारी बोलाई, कौशल्या दीता हाँ चली आई। तो उसी समय राजा दशरथ जी अपनी प्यारी पत्नियों को बुलवाए और माता कौशल्या जी, कैकेयी जी और सुमित्रा जी, ये सभी रानियां वहां चली आती।
अब देखिए, ये बड़ा रहस्य की बात है। अर्ध भाग कौशल्य ही दीन्हा, उभय भाग आधे कर कीना। जैसे मान ली कटोरा में निकाल ले ले पूरा, तो आधा कौशल्या जी के दे दे, ठीक ना, और जौन आधा बचा ओके आधा कर दे, ओके आधा कर दे। बैठ जा। तो कैकेयी कहन नृप सो दयऊ, और रहो सो उभय भाग पुनि भयऊ। तो देखे आधा तो कौशल्या जी के दे दे, आधा का एक टुकड़ा जो हो माने एक तिहाई कैकेयी जी के दे दे। अब जौन एक चौथाई बचा, एक बचा ना, वो अपने आप दो भाग में हो गया, ओके जो करे की जरूरत नहीं पड़ा। और वो जौन दोनों भाग रहा, कौशल्या कैकेयी हाँ हाँ कौशल्या कैकेयी हाथ धरी, अदीन सुमित्र ही मन प्रसन्न करी। वह दोनों भाग फिर कौशल्या जी के हाथ में दे देते, और माता कौशल्या वह दोनों भाग कैकेयी जी को दे देती, और माता कैकेयी मन प्रसन्न करके वह दोनों भाग सुमित्रा जी को, ठीक ना, ये बात समझ में आ गया। तो जब भी शरीर के माध्यम से कुछ भी दिया जाए तो मन एकदम पवित्र करके ही देना, भार रख के नहीं। जो भी दिया जाए मन एकदम पवित्र और प्रसन्न करके, और जब तक मन पवित्र नहीं होगा तब तक प्रसन्न। तो ध्यान दे। अब दो भाग मिला बा सुमित्रा जी के, तो यानी लक्ष्मण जी और शत्रुघ्न जी ये दोनों माता सुमित्रा के ही पुत्र थे, ठीक ना। ये दोनों पुत्र किसके रहे बने?
लक्ष्मण जी राम जी का अनुसरण करने लगे और शत्रुघ्न जी भरत जी का। तो लोग वहां पर थोड़ा समझते हैं कि नहीं वो दोनों भाई रहे होंगे ऐसा। तो यही विधि गर्भ सहित सब नारी, भई हृदय हर्षित सुख भारी। इस प्रकार से तीनों माताएं गर्भवती हो गईं और वे हृदय में बहुत हर्षित हुई, उन्हें बड़ा सुख मिला। और जा दिन ते हरि गर्भ ही आए, सकल लोक सुख संपत्ति छाए। जिस दिन से श्री हरि लीला से ही गर्भ में आए, सब लोकों में सुख और संपत्ति छा गई। सब लोकों का मतलब हुआ कि ये चौदह भुवनों में, ब्रह्मांड के अंदर जितने चौदह भुवन हैं, सब भुवनों में सुख और संपत्ति छा गई। तो देखिए, वो आए हैं अपनी इच्छा से, वो उस प्रकार से नहीं आए जिस प्रकार से आम जीव पैदा होते हैं, ठीक ना। चित्त रखो, वो निज इच्छा होते रहे प्रभु, माने निज इच्छा निज तंत्र। वे कभी भी माया के प्रकार से धरती पर नहीं आते। तो ऐसा मनुष्य जो भी माता पिता के ही मिलने से उत्पन्न हुआ हो, वो कभी परमात्मा नहीं हो सकता। वह कभी परमात्मा नहीं हो सकता। हाँ, सब झूठे का आपस पूजा करा वाले कि वही भगवान भाई,
वही परमात्मा।
ठीक। ये सब जो है मात्र हिरण्यकश्यपु का छाया बा, और कुछ नहीं। तो ध्यान दे, यहाँ चित्र रखो,
अरे प्रभु यही चितवा।
पैंसठ साल से भैया साधना करे रहे,
पन्नी में देखो ये नहीं यही देखो भैया भैया पन्नी में है ये।
अब समझ में आया कि बात कुछ और बा। ठीक बा, जाए कोनो बात नहीं। तो क्या हुआ कि मंदिर मह सब, ध्यान दे, काहे कि एक एक बात जो है कि बड़ा गहरा गहरा बा। यहाँ जब सजने ब्याह करा के लड़की लियावल है मेहरारू बना के, तो बड़ा सुंदर सुंदर रहली नहीं, शुरू में तो सुंदर रही है, लेकिन जब गर्भवती हो जाइए तो बाद में उनका चेहरा पूरा जाई नहीं न। यहाँ ठीक उल्टे बा, कि मंदिर मह सब राज ही रानी, शोभाशील तेज की खानी। शोभा माने सुंदरता, शील यानी मर्यादा, और तेज की खान बनी हुई सब रानियां महलों में सुशोभित हुई। मतलब यह उनका थोड़ा भी बिगड़ा नहीं। असुख जुत कछुक काल चली गयऊ, अजही प्रभु प्रगट सो अवसर भयऊ। इस प्रकार कुछ समय सुखपूर्वक बीता। अब वह अवसर आ गया जब प्रभु को प्रकट होना। तो जोग लगन ग्रह बार तिथि, असकल भये अनुकूल। अचर अरु अचर हर्ष जुत, राम जन्म सुख मूल। योग, लग्न, ग्रह, दिन और तिथि सभी अनुकूल हो गए। सभी अनुकूल, अनुकूल और प्रतिकूल समझल न? हाँ। और जड़ तथा चेतन सब हर्ष से भर गए, क्योंकि श्री राम जी का जन्म ही सुख का मूल यानी जड़ होता। तो नौमी तिथि मधु मास पुनीता, अशुकल पक्ष अभिजित हरि प्रीता। मध्य दिवस अति शीत न घामा, पावन काल लोक विश्रामा। शीतल मंद सुरभि बह बाऊ, हर्षित सुर संतन मन चाऊ। अबन कुसुमित गिरी गन मनियारा, अस्त्र वही सकल सरितामृत धारा।
अब देखिए, ज्यादा दिन नहीं, बस यही चौबीस दिन का समय है, ठीक ना। तो कहते हैं पवित्र चैत का महीना था, नौमी तिथि थी, नौमी तिथि। आज प्रतिपदा हुई ना, कल पूर्णिमा रात, आज प्रतिपदा हुई। शुक्ल पक्ष और भगवान का प्रिय अभिजीत मुहूर्त था। अभिजीत माने उस मुहूर्त में अगर जो भी वो मुहूर्त जल्दी मिलता नहीं, लेकिन उस मुहूर्त में जो पुत्र उत्पन्न हो वह बहुत ही हाँ माने मेधावी होगा और संसार में बहुत कुछ कर सकता है। दोपहर का समय था, दोपहर का समय वह ग्यारह सवा ग्यारह बजे का समय रहा, वो बारह बजे के बाद वाला नहीं, पहले वाला। ना बहुत सर्दी थी ना तो बहुत ही धूप, तो एक तो बजा ना हुई, ठीक ना। हाँ, वह पवित्र समय सब लोगों को शांति देने वाला था और शीतल, मंद और सुगंधित पवन बह रहा था। पवन देव शीतल, सुगंधित और मंद, धीरे धीरे। देवता हर्षित थे और संतों के मन में बड़ा चाव था, ठीक ना। वन फूले हुए थे, पर्वतों के समूह मड़ियों से जगमगा रहे थे। ये कलयुग में कहीं सुना के नहीं होता, कोनो पहाड़े पर अगर मड़ी अगर सुना जाए तो फिर अपन निकल दिए धीरे से रात रात, ठीक ने। और उस समय जगमगा रहे थे और सारी नदियां अमृत जैसी धारा बहा रही। तो सो अवसर बिरंची जब जाना, चले सकल सुरे साजी विमाना। गगन विमल संकुल सुर जूथा, गावही गुण गंधर्व बरूथा। जब ब्रह्मा जी ने वह अवसर जाने, माने परमपिता परमात्मा के प्रकट होने का, तब उनके समेत सारे देवता लोग विमान सजा सजा कर चले और निर्मल आकाश देवताओं के समूहों से भर गया। देवताओं के समूहों से।
और गंधर्वों के दल गुणों का गान करने लगे। इस समय भी है, इस समय भी सब लोग चारों तरफ हैं और निश्चित है उसका प्रभाव है कि आप लोगों का मन इस समय शांति की अवस्था में, ये उसी का प्रभाव है। क्योंकि जैसा लोग फेंकेंगे वैसे ही बुद्धि। तो बरसही सुमन सुअंजुलि साजी, गह गही गगन दुम दुभी बाजी। स्तुति करही नाग मुनि देवा, अब बहु विधि लावही निज निज सेवा। पिछली बार कहे रहे ना कि ब्रह्मा विष्णु महेश आवत है, है? तो शंकर जी के जगह हनुमान जी आ गए, बस इतने बार, ठीक ना। और वो हनुमान जी का अनुभव कर चुका बा बीरबल भाई। ये समय दिशा गुलाब जामुन तगड़ा खाए लगे नहीं से। तो कहते हैं कि सब सुंदर अंजलियों में सजा सजा कर पुष्प बरसाने लगे और आकाश में घमाघम नगाड़े बजने लगे। नाग मुनि और देवता स्तुति करने लगे और बहुत प्रकार से अपनी अपनी सेवा यानी उपहार भेंट करने। भाई देखो वही माध्यम से आवता तो वो क्या है, देवता हुई तब ने कहे कि ठीक वही समय पर वही हाथ से आवता जेके कहें कि यह ब्रह्मा विष्णु महेश है, ठीक ना। तो ओंकार भाई के जगह बीरबल भाई। अब यह क्या करा, लंका में ना जाएगा, लेकिन वो फंस गए मिठाई के दुकान पर, समझे ने। ध्यान दें तो कोई बात नहीं, वो अब समय आ गल बा, लेकिन आप लोग वो स्थिति से अवगत हो ले है कि ये न अकेले पुल भी बनाए और समुद्र क्रॉस करके कहाँ पर पहुंचा बा, सुबेलू पर्वत पर। और वही आप लोग जो हो तैयारी नहीं कर पहले और चला था हलचल मचाबा नहीं।
नहीं मिला
झुलवा में देखा हो गणेश भाई, दुनिया पन्नी में है।
तो ध्यान दें। सुर समूह विनती करी अब पहुँचे निज निज धाम। अजग निवास प्रभु प्रगटे अखिल लोक विश्राम। तो देवताओं के समूह विनती करके अपने अपने लोक में जा पहुंचे और समस्त लोकों को शांति देने वाले जगत के आधार प्रभु श्री राम जी प्रकट हो गए। तो बोलिए सियावर रामचंद्र की जय। अब प्रकट हो गए। देखिए यही समय है, उसे भले नहीं ग्यारह बजे थोड़ा देरी हो गई कहे में। अब देखिए, अब ध्यान दे चला वो जहां भी बा वो सही चलावा तुरंत मोहन भाई, ठीक ना? तो ठीक, बस बस ध्यान दे। अब राम रस ले लाए, कहा कि अब प्रगट बा तब हमें अगल बात छंद और छंद न बोला आवत नहीं भा। दुखरन भाई अब तनको मत सूतो।
हमारा
हम्म
हम खाली ऐसे मन विराग सुनीला।
गिरा के नहीं हूँ, मन पवित्र करके सुना के बाकी गिरा के सुनबे, काहे की स्थिति बना, ध्यान दे। तो जगत को आधार देने वाले, अब देखिए आत्मा ही तो आधार बा भा शरीर के। अगर आत्मा न रहे तो को मन बुद्धि अहंकार जीभ नाक आँख कान चमड़ा को चली, इसलिए वही जगत के आधार, ठीक ना। तब प्रकट हो गए हैं, बिल्कुल चतुर्भुज रूप धारण किए उसी स्वरूप में, नील सरोरुह नीलमणि और नील नीरधर श्याम। अब वही स्वरूप जो मनु और शतरूपा जी को दिखाए थे उसी स्वरूप में प्रकट। तो माता कौशल्या जी क्या करती हैं, कहती हैं, और आप लोग भी कुछ जानते हैं कि भय प्रगट कृपाला अदीन दयाला कौशल्या हितकारी, हर्षित महतारी मुनि मनहारी अद्भुत रूप विचारी। अलोचन अभिरामा तनु घन श्यामा निज आयुध भुज चारी। अभूषण बन माला नयन विशाला अशोभा सिंधु खरारी। अकह दुई कर जोरी अस्तुति तोरी केहि विधि करऊँ अनंता। माया गुण ज्ञानातीत अमाना वेद पुराण भनंता। करुणा सुख सागर सब गुण आगर अजहि गावही श्रुति संता। सो मम हित लागी अजन अनुरागी भयउ प्रगट श्रीकंता। अब्रह्मांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेद कहे। मम उर सो बासी यह उपहासी सुनत धीर मति थीर न रहे। तो उपजा जब ज्ञाना अप्रभु मुसुकाना चरित बहुत विधि कीन्ह चहे। तो कही कथा सुहाई मातु बुझाई अजही प्रकार सुत प्रेम लहे। तो माता पुनि बोली असोमति डोली तजहु तात यह रूपा। की जय शिशुलीला अति प्रिय शीला यह सुख परम अनुपा। सुनि बचन सुजाना रोदन ठाना होई बालक सुर भूपा। यह चरित जे गावही हरिपद पावही अते न परही भव कूपा। हाँ, वे भव सागर में फिर कभी ठीक। तो दीनों पर दया करने वाले, अहंकारियों पर छेदी भाव दया नहीं करते। जेके ही समझ में आता हम ही हमार हो ऊपर भगवान दया, हम जेके पता होगा तो इतना बुद्धि तो लगाई ले कि फिर हुआ हम रख के क्या कर दे। तो दीनों पर दया करने वाले कौशल्या जी के हितकारी कृपालु प्रभु प्रकट हुए और मुनियों के मन को <clears throat> हरने वाले और उनके अद्भुत रूप का विचार करके, जब प्रकट हुए तो माता जी देख रही हैं, विचार करके माता जी बिल्कुल हर्ष से भर गई, माने कि खुशियों का कोई ठिकाना। और नेत्रों को आनंद देने वाला मेघ के समान श्याम शरीर था, जैसे बादल बरसे वाला, दिखावे वाला नहीं, बरसे वही की तरह उनका शरीर है। चारों भुजाओं में अपने खास आयुध धारण किए थे, शंख चक्र गदा और वनमाला, ये चारों जो है व्यवस्था के साथ दिव्य आभूषण और वनमाला पहने थे और बड़े बड़े नेत्र थे। इस प्रकार शोभा के समुद्र तथा खर राक्षस को मारने वाले भगवान प्रकट हुए। खर राक्षस, खर का बा यह लालच, कामना, गुस्सा, घमंड, जलन, ममता, यह छठे राक्षस हैं। तो भगवान के जो भक्त बा तो वहाँ ये सब राक्षस नहीं रहते, नहीं के भागे के पड़ाला, ठीक है। अब भगवान तो प्रकट हो गए, तो दोनों हाथ जोड़कर माता कौशल्या जी कहने लगी कि हे अनंत, अनंत माने जो कि मन, बुद्धि, वाणी और तर्क के बाहर हो, माने ये चारों की बस की बात वहां तक मन भी नहीं पहुंच पाएगा। जब कृपा करके समझा जाई तब समझ दे, नहीं अपन कितनो तर्क कर ले कुछ होने वाला। हाँ, तो संत को हमेशा इच्छा से मुक्त होना, निजी इच्छा का जगह नहीं।
तो जे अनंत के अवस्था में रही वह अनंत का अनुभव करा पाई, नहीं खाली बाणी बोले से कुछ होए वाला नहीं बा।
नहीं बा।
ये ना नारद भाई। तो <clears throat> कहते हैं अनंत जी, मैं आपको आपका किस प्रकार स्तुति करूं? वेद और पुराण तुमको पुत्र के रूप में आए हैं तो कह रही है तुमको माया, गुण और ज्ञान से परे और परिमाण रहित बतलाते हैं। तो माया कहाँ तक माया का सीमा रेखा बा? गो गोचर जहां लगी मन जाई, अतः तुम माया जानहु भाई। माने मन जहां तक जा रहा है, अगर वैकुंठ धाम तक भी जा रहा है तो वह भी माया ही है, ठीक ना। इंद्रियों के बारे में, सुख भोग के बारे में जहां तक मन जाता है वहां तक माया, और ये माया के भी बाहर है, ठीक ना। वह जो ज्ञान लेकर के सब बैठे हैं ना, वो ज्ञान के भी बाहर है, क्योंकि ज्ञान पुरुष तत्व है और उसको माया खींच लाती है। देखो अजय तैसा पढ़ो ले बा तो देखो लेके प्रपंच रचे बा न कुल माया में घिरा नहीं बा। अगर माया से जे घिरा बा माया से मुक्ति कैसे दिया सकला?
जो अपने में
देखा मोहन भाई के जो है एकदम पक्का पक्का होगा बात, ठीक ना। और परिमाण रहित बतलाते हैं। परिमाण रहित का मतलब कि आपकी कोई सीमा नहीं है। वेद और संत जन दया और सुख का समुद्र, दया और सभी सुखों का समुद्र, सुखों का, वहां दुख का लेश मात्र। तो अगर संत का चोंगा पहने हैं तो किसी भी प्राणी को लेश मात्र दुख का अनुभव नहीं होना चाहिए। और यहाँ देखा था तो कुल राक्षसवन बस ये उजड़वा देता है, नहीं
हमार किला बन।
नहीं समझ जा, काहे कि फर्चा फर्चा समझे रहे तब अच्छा बात बा। सुख का समुद्र और सब सद्गुणों का धाम कर कहकर जिनका गान करते हैं वेद और संत लोग। माया गुण ज्ञानातीत अमाना, वेद पुराण भनंता, ठीक ना। और कहते हैं, माता जी कहती है कि वही भक्तों पर प्रेम करने वाले महालक्ष्मी के पति परमपिता परमात्मा मेरे कल्याण के लिए प्रकट हुए। और वेद ऐसा कहते हैं कि आपके प्रत्येक रोम रोम में माया के रचे हुए अनेकों ब्रह्मांडों के समूह भरे हैं। ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया, रोम रोम प्रति वेद कहे। नहीं, ऐसा वेद कहते हैं। वेद जो पढ़ा हो उससे देखिए, यही बताएंगे। और बताइए, ऐसे परम पिता परमात्मा जिसमें कई ब्रह्मांड हो, हैं, जिनके रोम रोम में वो माता जी के गर्भ में रहे, ये सुनिए तो लोग बड़ा हंसी उड़ रही है। नहीं, एक नारी के गर्भ में इतना बड़ा भगवान जिकरे एक रोम में करोड़ों करोड़ों ब्रह्मांड लगा बा जी। तो कहते हैं कि ऐसे प्रभु मेरे गर्भ में रहे, इस हंसी की बात के सुनने पर धीर यानी विवेकी पुरुषों की भी बुद्धि स्थिर नहीं रहेगी, विचलित हो जाएगी। अब उसके बाद जब माता जी को ज्ञान उत्पन्न हुआ, फिर प्रभु प्रेरणा दिए, ज्ञान उत्पन्न हुआ। कब ज्ञान उत्पन्न हुआ? जब प्रभु मुस्कुरा दिए, मुस्कुरा दिए। जब इतना कही ना तो मुस्कुरा दिए। इतना तो अपने ऐसे ही निकल रहा था कौशल्या जी के बाड़ी से, और उसके बाद जब मुस्कुराए तभी माता जी को ज्ञान उत्पन्न हुआ और वे बहुत प्रकार से चरित्र करना चाहते थे। नहीं, आदर्श पुत्र, आदर्श भाई, आदर्श पति, आदर्श पिता, आदर्श राजा, इसीलिए तो मर्यादा पुरुषोत्तम कहे गए ना, क्योंकि उनके चरित्र में कहीं से कलंक का जगह ठीक। अतः जब करना चाहते थे तो माता जी को पूर्व जन्म की सुंदर कथा कह करके माता जी को समझाए कि आप लोग मनु और शतरूपा जी के रूप में हमें तपस्या करके मिले थे, तो ऐसा ऐसा हुआ था, तब सब समझा दिए। जब समझा दिए जिससे कि माता जी के अंदर पुत्र का वात्सल्य प्रेम प्राप्त हो। पुत्र के प्रति जो प्रेम होता है ना, वह बड़ा पवित्र होता है, है? और होता है ना, तो उसी प्रकार से जो परम पिता परमात्मा है हनुमान जी भी देख के भ्रमित हो गए। हनुमानो जी जब बाहर देखें किष्किंधा में ना, तो नौ भ्रमित हो गए और आके पूछा था ने, अगर पूछा था तो भ्रमित बाया, अगर पूछा था कि आप के है है ना, तो भ्रम नहीं बा। तो माया के बस में जे भी रही, अब सोच ले, शिव जी हनुमान जी तक माया के बस में हो जालेन। और वो का करबे, प्रभु के माया बहुत तगड़ी हो। अति प्रचंड रघुपति के माया, अति प्रचंड, और छूटे राम करें जब दाया। वह बिना राम जी के दया के छूट कितनों कोशिश कर ले नहीं। देखे आज कुछ चिल्लाता नहीं, हम ब्रह्म को जान गए, ब्राह्मण हो गए। जब ब्रह्म के जान गए तो नया प्रपंच क्या रचता है। जब ब्रह्म के जानी जाई तो वो प्रपंच के हिस्सा बनी भाई। हाँ, ये एकदम पक्का बात। तो जब माता, अब देखिए भगवान है भक्त वत्सल, माने उनके ही पुत्र हैं उनके भक्त, तो अपने भक्तों पर वो बहुत ख्याल करते हैं। यही से देखा कुल भेजवाए बहन ने अंगूर संतरा और का बाजो कुछ समोसा है। लेकिन एक बात हो, भक्त लोग भी ना खूब टटोला लेन भवा, क्या ठंडी में मोरा आमे के पीड़ित हो, <laughs> पूरा ठंडी बिता रहे, सब प्रेरणा आवता नहीं कोनो बात है, लेकिन उनमें बड़ा आनंद बा जाने। यहाँ भी दिव्य व्यवस्था, मतलब देखो ठीक बा ने, कोई के द्वारे गंगा जी ना बहुत हुई है
महाराज के द्वारे गंगा जी महाराज
नहीं, ध्यान दे ठीक। अब भवा देखे कुल तब काम हुई जब हीरा भाई हीरा एकदम पक्का बनी है तब। हाँ, तो हीरा पक्का बनी है तो प्रधान जी बहन आपका पुत्र है, सुपुत्र जी, हीरा भाई के सुपुत्र ही प्रधान जी बहन। तो कैसे पता चली कि आप हीरा बन गए? जब उन मोती के रूप में जो ना पूरे विश्व का प्रधान बनी है तब। बात करो तो वहां से करो, ठीक ने? यह ना आमे के पेड़े से आमा आम के जो कोसली बा तो उससे आमे के पेड़ निकली ने, तो हीरा बन गया, तो हीरा की तरह उन्हों के बनाओ। तो मैं इतना करे कि बा बच्ची कुछ भी हो जाए लेकिन झूठ का सहारा नहीं लेवे, सेवा दे लेकिन कोनो कामना न रहे। ठीक। अब देखो उस संस्कार आप देवे, आगे देखो काहे की स्थिति क्या बा कि जब ऐसा बात बताया तो माता जी की बुद्धि बदल गई।
और बदल गई तो वह बोलती है कि हे तात, अब यह रूप छोड़कर अत्यंत प्रिय बाल लीला करो, मेरे लिए यह सुख परम अनुपम होगा। अनुपम माने सुंदर, ठीक ना। माता जी की यह वाणी सुनकर देवताओं के स्वामी सज्जन भगवान परमपिता परमात्मा बालक रूप होकर के रोना शुरू कर दिए। राम सकल भाई कैसे रोवत रहे? बोला कैसे रोवत रहे? क्या हूँ क्या हूँ क्या कहल? तो अपने अपने भाषा में बतावे। लड़का पैदा होलन तो कैसे बोला लेन, कैसे रोवा लेन, कैसे करके रोवा लेन, कैसे रोवा लेन, हाँ
कहाँ कहाँ
कैसे रोवा लेन बतावे,
क्या क्या करिए कहाँ जाए
क्या है कहाँ बतावे, सब जने लाइन से बतावत जा कैसे भगवान रोवत रहे। बोला बोला कैसे, देखे सुने नहीं बे, कैसे रोवत रहे बतावे,
क्या क्या करते हैं।
बताओ बद्री भाई,
वह कहाँ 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 कहाँ
राम जी भाई, बोला बोलत जा, सब रिकॉर्ड हो तो कहाँ रहे कहाँ रहे।
हाँ महाराज कहाँ रहे।
चले आप बताइए जो है हीरा भाई कैसे रोलेन।
क्या
हाँ, और ओकरे बाद जो ना छेदी लाल भाई कैसे रोलेन बतावे। सब हुआ जा काहे कि भगवान के जन्म बात में अपन अपन।
भाषा निकालत जा।
छेदी लाल भाई बोला तो बात आगे बढ़ी तो राम भाई तक पहुंची है। ले सब सही भाई, ऐसे ऐसे रोले राम भाई कैसे रोले बोला लजात कर रहे भाई। चले और गुरुदास भाई कैसे रोले?
बच्चा हम लोग
अब जैसे जैसे पढ़ाओ का भाई बुआ से बोलो।
क्या क्या
हाँ, और बद्री भाई कैसे रोले,
कहाँ कहाँ कहाँ
ठीक ना।
कहाँ
और रामचंद्र भाई तो देखा कुल यह बा। अब अब ज्यादा तो उसमें जो हो, चलो ठीक बा। अब ध्यान दे, अब मुख्य बात समझे के बा, पक्की पक्की बात बा, भगवान शिव जी के बाणी हो और ये कहीं से कटे वाला नहीं बा। यह भाव देख के तो मोहन भाई जो है अपन भाव कैसे ही बना ले और सब कहे लगे यार तू बहुत बढ़िया बढ़िया बात सीख ले, क्या कह कुल गुरु जी से मिला बा।
तो विप्रधेनु सुर संत हित अलीन मनुज अवतार, और निज इच्छा निर्मित तनु माया गुण गोपार। समझो, ब्राह्मण पहला शब्द बा ब्राह्मण विप्र, धेनु माने गैया, जानल है गाय, गौ माता, देवता और संतों के लिए परम पिता परमात्मा प्रभु ने मनुष्य का अवतार लिया। वे अज्ञानमयी मलिना माया नहीं, ये माया में तो यह कुल एक परिवार बा, लालच, कामना, गुस्सा, घमंड, जलन, ममता, मोह, कपट, दंभ, पाखंड, झूठ, धोखा, चोरी, ठगी, यह कुल माया का परिवार है। तो ये मलिन नहीं बा। तो मलिना माया और उसके गुण सतो रजो तमो, ये माया के गुण हो, ये दिव्य गुण नहीं हो। और बाहरी तथा भीतरी इंद्रियों से परे है। जो बाहर की पांच इंद्रियां हैं और अंदर की पांच इंद्रियां हैं, ये दसों के बाहर हैं, माया के गुणों से भी बाहर है और माया से ही बाहर है। और उनका दिव्य शरीर अपनी ही इच्छा से बना है। वे किसी कर्म बंधन से परवश होकर त्रिगुणात्मक भौतिक पदार्थों के द्वारा नहीं, माने भौतिक पदार्थ यही धरती, पानी, आग, हवा और आकाश का निज इच्छा निर्मित तनु अमाया गुण गो, ठीक ना। तब वो कुल मनैयन अपने आप के भगवान जी का पूजवा होता है। वो तो मैं जो कि वो हिरण्यकश्यपु का खाली छाया बा बस, और कहीं कुछ बा। ऐसे ही एक दोहा और भी बा यही बात के कि भगत भूमि भूसुर सुरभि असुरहित लागी कृपालु, करत चरित धरि मनुज तना, सुनत मिटही जग जाल। भक्तों के लिए, भूमि के लिए, धरती माता के लिए, भूसुर माने ब्राह्मणों के लिए, और सुरभि माने गैया के लिए, और सुर माने देवता। तो भक्ति तो सब कर सकते हैं, भक्ति में किसी को कोई बंधन नहीं। इन पांचों के लिए प्रभु अवतार लेते और मनुष्य शरीर से अनेकों प्रकार की लीलाएं करते हैं। इस बात को जो समझ जाता है उसका सांसारिक भ्रम दूर हो जाता। आराम से लीला आप लोग भी करिए, किसी से लालच मत करिए, ये काम नहीं कर सकता मरे छेदी भाई। अगर ऐसा बात अगर भाव रख ले तो कोनो दिक्कत बा? हाँ, अभी बात जो है नारद भाई के समझ में आएगा। कौन तो अपन हम पक्का पक्का निकले कि देखा सेवा हुआ होई, बाकी अब से कोनो मतलब नहीं बा। ये ने तो सुनी शिशुरुदन परम प्रिय बानी, असंभ्रम चली आई सब रानी। अब बच्चे के रोने की प्यारी ध्वनि सुनकर सब रानियां उतावली होकर दौड़ी हुई चली आई। हर्षित जह तह धाई दासी, आनंद मगन सकल पुरवासी। दासियां हर्षित होकर जहां तहां दौड़ी और सारे पुरवासी आनंद में मग्न हो गए। ठीक ना। और दशरथ जी के क्या होता साठ हजार साल के अवस्था में कि दशरथ पुत्र जन्म सुनी काना, मानहु ब्रह्मानंद समाना। जब वो पुत्र जन्म अपने कानों से सुनते हैं तो उन्हें परमानंद का आनंद प्राप्त होता। परम प्रेम मन पुलक शरीरा, चाहत उठन करत मति धीरा। शरीर, अब देखिए जब आदमी प्रेम में भी विह्वल हो जाता है ना, कहीं से अगर विह्वल हो गया, किसी सुख से दुख से किसी भी प्रकार से, तो शरीर पुलकित हो जाता है, फिर जो है कि मुंह से कुछ आवाज नहीं है। तो शरीर पुलकित हो चुका है दशरथ जी का, और आनंद में अधीर हुई बुद्धि को धीरज देकर प्रेम में शिथिल हुए शरीर को संभाल कर वे उठना चाहते हैं।
और उठ नहीं पा रहे हैं, उठ नहीं पा रहे। बुढ़ौती कारण नहीं, आनंद में शरीर पुलकित हो गया बा ऐसे। और का आनंद करता है, सुनो ये चौपाई तुझसे सुने हुए कि जाकर नाम सुनत शुभ होई, अमोरे गृह आवा प्रभु सोई। माने जिनका नाम सुनने से ही कल्याण होता है, वही प्रभु मेरे घर आए। ठीक ना, ई भाव होवे के चाहिए। लेकिन ई भाव सबने ब्याह कर ली है, बेटवा पैदा कर ली है, पढ़ा लिखा के बड़ा करके ब्याह कर दी है, पतोहू के हाथे के चाय पी ली है, रोटी खा ली है, और बढ़िया जो है कि मटर का पराठो खा ली है, और लड़का लड़की मार के उन्हें जो है अलगियाऊ दे, तब वो ही भाव लिया। और वही भाव में अगर शादी करा, ठीक ना, तो यही से पहले जामा जोड़ा सब पहन के जाए। आजकल तो सब टिप टॉप से जाता है ने, जाने वो भाव रखबे और श्रद्धा और सम्मान के भाव से पत्नी के साथ रहबे, ठीक ना। जब भाव पवित्र रही तो वैसा वंश भी उत्पन्न। लेकिन अब रामखेलावन भाई हाथ से निकल गया बा, अब ये चक्कर में पड़े की जरूरत। अब जौन बा बस वही के बना ले, जौन बा वही के। हाँ, तो परमानंद पूरी मन राजा, और कहा बोलाई बजावहु बाजा। अब परमानंद में आनंद से बिल्कुल पूर्ण हो गए हैं। तब उन्होंने बाजे वाले को बुलाकर कहा कि भाई बाजा बजाओ, ठीक ने। तो जब लड़का होला तो सब सोहर गवा होला, लड़की होली तो कुछ हो नहीं ने। लड़का होलन तो तुरंत सठौरा के सामान आ जाला, और लड़की होलन तो दो तीन दिन के बाद। <laughs> अब मामला थोड़ा बिगड़ा बा। हाँ, तो गुरु वशिष्ठ कहाँ गयउ हकारा, आए द्विजन सहित नृप द्वारा।
अब देखिए, अब गुरु वशिष्ठ जी को बुलावा भेजते हैं, जाने तो इनमें अब देखो जेकरे कि यहाँ प्रभु परम पिता परमात्मा शिव जी के आत्मा जन्म लेहे बान, अवतार लेहे बान, उनसे बड़ा पुण्यात्मा के हुई। लेकिन ये पूरा राक्षसवन जो नया पंथ रचे हैं ना, तो इन्होंने कल देखा है जब लड़का नहीं होता तो उनके यहाँ गए, और जब लड़का होगा तो बुलावा भेजत है, घमंडी रहे, समझा था ना। इन्होंने तमाम प्रकार के, हाँ, एक समझे के चाहिए, ठीक ना, बात समझा था कि नहीं? क्या है कि जहाँ इन्होंने ना कपटी बहन, तो जहाँ कुछ समझ में आई तो वहाँ भक्तन के मन को उथल पुथल करी, कैसे उनका दुकान चली? जब दूसरे के नीचे देखेंगे तब ने शंकर जी के बाबू बनता है। <laughs> नया नया पंथ चलाओ कौन मतलब बा। ठीक। तब गुरु वशिष्ठ जी ब्राह्मणों के साथ राजद्वार पर आए और अनुपम बालक देखनी जाई, रूप राशि गुण कही न सिराई। कहते हैं कितना सुंदर बालक को देखे जो कि रूप की राशि ही है, राशि माने आधार, और जिनके गुण कहने से समाप्त नहीं होते। तो <clears throat> अब इतना जब हो गया तो उसके बाद गुरुजी क्या करते हैं कि नंदी मुख श्राद्ध करी, अजात करम सब कीन, हाटक धेनु बसन मनी, नृप विप्रन कह दीन। फिर अब नहीं लोग कराते, नहीं तो हर वंश में सबके लिए यह था। आप साहनी कुल में पैदा हुए हैं तो वो एक जातक कर्म ब्राह्मण लोग बता देते थे पहले कि आपको कौन सा कर्म करना चाहिए। तो राजा वही नांदी मुख श्राद्ध करके सब जात कर्म संस्कार आदि किए, क्योंकि हर वर्ण धर्म आश्रम का नियम है कि आपको इसी रास्ते से चलना है। और आज लोभ इतना प्रचंड हो गया है कि सब अपने अपने मार्ग को भूल करके जहां से बस धन आए, जैसे भी आए, बस वही कर रहे हैं। ये ना भाई, ध्यान दे। तो <clears throat> ये सब संस्कार आदि करके ब्राह्मणों को सोना, गाय, वस्त्र और मणियों का दान देते हैं। ध्वज पताक तोरनपुर छावा, कहीं न जाई जेही भांति बनावा। ध्वजा, पताका और तोरणों से नगर छा गया। ध्वजा पताका मोहन भाई समझल है? ध्वजा माने वह डंडा और पताका जो लहराला, ध्वजा पताका और तोरण जानल है आमे के टल्लो में जोन आमे के टल्लो बांधी में लगा के नहीं घूमते बनरवार।
बनरवाल का।
हाँ, अब तो के ये सब याद नहीं रखे के हुआ। पैंसठ साल से पूरा भगवान के साधना करे बा। अब जो है बिल्कुल अभी बयासी साल का उम्र बा, सोलह साल से चलता है। उन्नीस सौ छत्तीस उत्तीस के जन्म बा
अरे चको जन्म कुंडली बनाना अंदाजे।
नहीं। अब जब अंग्रेज लोग गए तो बारह साल के कितना रहलन है। चल ध्यान दे। तो इससे नगर छा गया और जिस प्रकार से वह नगर सजाया गया उसका तो वर्णन ही नहीं हो सकता। और सुमन वृष्टि आकाश ते होई, अब ब्रह्मानंद मगन सब लोई। आकाश से फूलों की वर्षा हो रही है और सब लोग ब्रह्मानंद में मग्न, ठीक ना। वो समय अब का कहबे जय दे, उसमें अब कहना ठीक नहीं बा। वो समय पता नहीं तुझसे कहाँ कोनो सियार उआर के कुल में पैदा रह क्या, नहीं तो मुक्ति होगा होता है। यही से जाए तो वो समय तुमसे अभी मत जोड़ा, ठीक। तो वृंद वृंद मिली चली लोगाई, असहज सिंगार किए उठी धाई। कनक कलश मंगल भरी थारा, गावत पैठही भूप दुआरा।
अब जब राम जी का अवतार हुआ और अयोध्यावासी सुने तो देखा आजकल भी जब लड़का उड़का होला कोई की यहाँ, तो जब एक दो दिन बीतला तो मेहरारू लोग आपस में बात कर लें कि चलो हो अब सोहर ओहर शुरू हुए चाहिए, तो सज संवर के टिकुली लगा के होटकारी लगा के कुल जाली ने। लेकिन जब प्रभु का राम का जब अवतार भा ना, तो बिना वो सजे संवरे जाने जैसे रही वैसे ही सब दौड़ीन, ठीक ना, मतलब स्वाभाविक श्रृंगार भी नहीं करती हैं। और <clears throat> उठ के दौड़ी और उसके बाद सोने का कलश लेकर थालों में मंगल द्रव्य भरकर गाती हुई राजद्वार में प्रवेश करती। कल्याण हो भाई, कल्याण हो। तो करिया रति नेवे छावरी करही, अब बार बार शिशु चरणनि परही। अमागध सूत बंदीगन गायक, अपावन गुण गावही रघुनायक।
गिर गिर धरे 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 धरे
ध्यान दे, वे नारियां चित्र रखा ना, चित्र रखा ना, सरजू भाई कहा चितबा,
आप आप पैसा वापस।
झूठ नहीं बोले के बा, ठीक। तो वे नारियां आरती करके निछावर कर रही हैं और बार बार प्रभु के चरणों पर गिरती हैं, मतलब सर को रखती है। और मागध मांगने वाले, सूत, बंदीजन, गवैये, वे रघुकुल के स्वामी के पवित्र गुणों का गान करते। और क्या होता है कि सर्वस दान दीन सब काहू, अजहि पावा राखा नहीं ताहू। राजा ने सब किसी को भरपूर दान दिए और जिसको दान मिला वह भी अपने पास नहीं रखा, वो दूसरे को दे दिया, समझे? वो रखा हाँ। अमृग मद चंदन कुमकुम की चा, मची सकल बीथिन बीच बीचा। नगर की सभी गलियों के बीच बीच में कस्तूरी, चंदन और केसर की कीच मच गई, यानी छिड़काव। तो वो सब जो दान पाता वो अपन दूसरे को दे देता, तो बाद में जो रखे वो बड़ा दरिद्र रहा। <laughs> ये न ठीक, तो ये सब हुआ। गृह गृह बाजे बधाव, शुभ प्रगटे सुषमा कंद, हरसवंत सब जहाँ तहाँ, नगर नारी नर वृंद। तो घर घर मंगलमय बधावा बजने लगा, घर घर। ठीक है, आज ऐसा नहीं हो जेकरे घर लड़का होगा वही क्या हुई, दूसरे के यहाँ झगड़ा होला <laughs> होवा चाहिए। अगर गांव में कहीं भी लड़का हो तो सबके जो है खुशी होवा चाहिए। ठीक, कहते हैं शोभा के मूल भगवान प्रकट हुए हैं और नगर के स्त्री पुरुषों के झुंड के झुंड जहां तहां आनंद मग्न हो रहे हैं। ठीक, कल्याण होगा, बस बैठ जाए, बैठ जाए, कल्याण।
प्रणाम महाराज।
तो ध्यान दे। <clears throat> तो कै कै सुता सुमित्रा दो, असुंदर सुत जन मत भयो। माता कैकेयी और सुमित्रा जी, इन दोनों ने भी सुंदर पुत्रों को जन्म दी। और कहते हैं कि वह सुख संपत्ति समय समाजा, कही न सकई सारद यही राजा। उस समय का सुख, संपत्ति, समय और समाज का वर्णन माता सरस्वती और सर्पों के राजा शेष जी भी नहीं कर सकते। ठीक ना। और अवधपुरी सो है यही भांति, और प्रभु ही मिलन आई जनुराती। अयोध्यापुरी इस प्रकार से सुशोभित हो रही है कि मानो रात्रि प्रभु से मिलने आई। और देखी भानु जनु मन सकुचानी, तदपि बनी संध्यानुमानी। रात्रि प्रभु से मिलने के लिए आई हो, लेकिन सूर्य को देखकर मानो मन में सकुचा गई हो।
परंतु फिर भी मन में विचार कर वह संध्या बनकर रह गई हो, माने संध्या जैसा हो गया। अगर धूप बहु जनु अधियारी, औड़ई अबीर मनहु अरुनारी। अगर की धूप, अगरबत्ती, बहुत सा धुआं, उसका जो है धूप का बहुत सा धुआं मानो संध्या का अंधकार है, और जो अबीर उड़ रहे हैं वह उसकी ललाई है। अयोध्यापुरी में यह अवस्था। अब मंदिर मणि समूह जनु तारा, नृप गृह कलश सो इंदुदारा। महलों में जो मड़ियों के समूह हैं, मणि लगाए गए हैं जगह जगह, वे मानो तारागण की तरह दिख रहे हैं। और राजमहल का जो कलश है, नहीं दरवाजे पर वो गेट पर वो कलश लगाते ना, वह मानो श्रेष्ठ चंद्रमा के समान। तो भवन वेद धुनी अति मृदु बानी, अजनु खग मुखर समय जनु सानी। कौतुक देखी पतंग भुलाना, एक मास ते जात न जाना। अब राजभवन में अति कोमल वेद वाणी माने वेद ध्वनि ब्राह्मणों के द्वारा हो रही है, वही मानो समय से यानी समयानुकूल सनी हुई पक्षियों की चहचहाहट है। और यह कौतुक देख करके सूर्यदेव, जिसके वंश से आप लोग हैं, ठीक ना, रघुवंश यह जो है भगवान सूर्य का वंश है, वो अपनी चाल भूल गए और एक महीना उन्होंने जाता हुआ न जाना, माने कि एक महीना ऐसे ही पड़े रहे और एक महीने तक जो है सब स्थिर, क्योंकि सबका चित्त परमानंद में भूला हुआ है, किसी को पता ही नहीं लगा। यह सब बड़ा रहस्य की बात है, ऐसा होता है। अब सब प्रभु राम ही से तो हैं,
हाँ।
जो <clears throat> व्यवस्था है वो परम पिता परमात्मा से ही तो है जी। तो कहते हैं कि मास दिवस कर दिवस भा, अमर मन जानई कोई, रथ समेत रवि था केऊ, निशा कवन विधि होय। कहते हैं कि पूरा महीने भर का दिन हो गया। जिस दिन प्रभु प्रकट हुए हैं वह दिन पूरा महीने भर जैसा हो गया और इस रहस्य को कोई जानता नहीं। सूर्य अपने रथ सहित वहीं रुक गए और फिर रात किस प्रकार से हो? सूर्य अगर रुका हुआ है तो रात कहाँ से हुई है ना? हाँ, अब ध्यान दें कि यह रहस्य काहू नहीं जाना, अदिन मनी चले करत गुण गाना। कोई समझ नहीं पाए। उसके बाद सूर्यदेव प्रभु राम जी का गुणगान करते हुए चल देते। देखी महोत्सव सुर मुनि नागा, चले भवन बरनत निज भागा। और यह महोत्सव देखकर देवता, मुनि और नाग अपने भाग्य की सराहना करते हुए अपने अपने घर चल दिए। अब यहाँ शंकर जी कहते हैं मेरी एक चोरी है, उसको भी आप लोग जान ले, है ना। और एक कहूँ निज चोरी, सुनु गिरिजायती दृढ़ मति तोरी। अका कभू सुंडी संग हम दो, मनुज रूप जानई नहीं को। शिव जी कहते हैं कि हे पार्वती, तुम्हारी बुद्धि श्री राम जी के चरणों में बहुत दृढ़ है। प्रभु के चरण में उसी जीव की बुद्धि दृढ़ हो सकती है जिसके अंदर श्रद्धा भाव, और श्रद्धा अगर श्रद्धा दृढ़ रूप से है तो वहां पर कामना कोई संभव ही नहीं है, वासना का जगह ही नहीं है। मोहन भाई, जहां श्रद्धा हो जाई तो वहां पर कोई कामना नहीं। और ऐसी स्थिति में ही मात्र जो है जीव की बुद्धि जब यह दृढ़ रहेगी वही परम पिता परमात्मा में स्थिर हो सकता है, नहीं तो फिर अपना अलग से बहुत ठीक।
कहते हैं क्योंकि दृढ़ बुद्धि है इसीलिए बता रहे हैं, जिसकी दृढ़ बुद्धि न हो उससे यह बात कहनी नहीं, क्या को तर्क कुतर्क करेगा। और स्थिति है कि राम या तर्क बुद्धि मन बानी, तर्क बुद्धि मन और वाणी के विषय है ही नहीं। <laughs> हाँ, बाहर के हैं, क्योंकि वो प्रकृति के बाहर है।
बाहर के हैं।
वो प्रकृति के अंदर के अगर तत्व होते तो वैज्ञानिक लोग भैया बना देते, निकल जाते तो जाता बी एच यू में डाल दे भैया आत्मा डाल दे मुर्गा भाई। नहीं, ये बाहर की व्यवस्था है, ठीक ना। हाँ, यही से बहुत भाव से कान मन बुद्धि चित्त जितना बा एक जगह लगा के जब सुनबे, ठीक ने, क्या कि वेद शास्त्र पुराण सब ग्रंथन के रस है। आखिर के देखा सब कुछ तो भयल, लेकिन नहीं के जाने के बाद ये अवस्था मिलाने नहीं तो संसार में नहीं मन लगा रहा। वैज्ञानिक बने के बाद, अमेरिका जाए के बाद, माई बाबू का नाम करे के बाद, ये सब तो रहा जज्बा, लेकिन बाद में समझ में आया कि कुल नहीं के लीला अलग से कोई। ठीक, तो वही कहते हैं कि चूंकि बुद्धि दृढ़ है इसलिए सुनो। कहते हैं मैं अपनी एक चोरी यानी छिपाव की बात कहता हूँ। काक भुसुंडी जी और मैं दोनों लोग वहां साथ साथ थे। जब प्रभु का जन्म हुआ था तो शिव जी और काक भुसुंडी जी मनुष्य रूप में आए हुए थे, परंतु मनुष्य रूप में होने के कारण हमें कोई जान न सका। तो परमानंद प्रेम सुख फूले, अब बिथिन फिरही मगन मन भूले। यह शुभ चरित, ध्यान दे, आज अगर ये बात बैठ जाता जेकरे भी मन में तो वो जरूर पूर्ण आत्मा बा। जेके बैठ जाई चित्त में वो अपने चरित्र से सारा भ्रम तुरंत निकाल दे यही क्षण। कि भाई देखो अब जीव बा वो तमाम योनि से गुजरा बा, तमाम जो है स्वभाव से भरा बा, जाने सब लालच कपट से हर व्यक्ति पटगा बा, को मनैया नहीं धरती पर खाली बा, समझा था ना। बहुत अलग स्थिति आवा कलयुग के बाद सब प्रभाव। तो चलो समझ है बतिया समझो क्या कहता है कि यह शुभ चरित जान पै सोई, अकृपा राम कै जा पर होई। कहते हैं यह शुभ चरित्र वही जान सकता है जिस पर श्री राम जी की कृपा हो।
क्योंकि आत्मा एक ही है। आत्मा और परमात्मा तत्व में अंतर, लेकिन सब राक्षस जितने पंथ निकले हैं सब के सब भेद पैदा कर दिए। किस लिए? यही माया के शरीर का रूप नाम का पूजा पाठ कराने के लिए। हो नहीं सकता। जान लीजिए, प्रभु हमेशा अपने इच्छा से उत्पन्न होते हैं, सेक्स के द्वारा कभी प्रभु पैदा नहीं होता। अगर कोई ऐसा व्यक्ति करता है तो वह सबसे निकृष्ट गिरा हुआ व्यक्ति होगा। अरे यार, आत्मा तो अमर है भाई, कहाँ रूप और नाम के चक्कर में क्यों पड़ गए? प्रभु के माया से बुद्धि भोरी हो गई है और ये भक्तों के साथ बहुत बड़ा अन्याय हुआ। ठीक है, ये चरित्र समझे, क्योंकि वो शिव जी के भी आत्मा है, वही अजन्मा ब्रह्म है जिनका नमाज पढ़ते हैं सब मुस्लिम भाई लोग, उन्हीं के यहाँ जाना है सबको, ठीक ना। लेकिन भेद पैदा कर दिए कि हमारा ईश्वर अलग है, उसका ईश्वर अलग है, हम अलग वंश के हैं, आप अलग, सब के सब कुछ नहीं। शंकर जी का बाबू हो गया समझे दे, परम पिता परमात्मा समझे बदे बा, प्रेरणा बदे बा भाई, है ना। क्यों अलग से पंथ क्यों? क्योंकि बिना अहंकार के इच्छा की उत्पत्ति नहीं हो सकती, और बिना इच्छा के कोई जो है कि यह काम जो दसों का हो रहा है, जीभ नाक आँख कान चमड़ा धान वंश चेला नाम और पूजा प्रतिष्ठा की, यह संभव नहीं है। अगर ये चाहिए तो आप संत नहीं हो सकते, क्योंकि संत हमेशा इच्छा के बाहर। अब जनि करही अभिप्रय अपमाना, अजान ही संत अनंत समाना। यह शिव जी की वाणी है। और सब रक्षस्वा कहता है जो ब्रह्म को जानता है वही ब्राह्मण हो गया। बिना ब्राह्मण बने कोई ब्रह्म को जान नहीं सकता। जान जाइए, आज शूद्र कुल में भी पैदा हुए हैं तब भी नौ गुण होते भाई, श्रम, मन निग्रह, दम, इंद्रिय निग्रह, तपस्या, शौच, पवित्रता, मतलब शौच पवित्रता, क्षमा, सरलता, ज्ञान, विज्ञान और आस्तिकता। एक तो मन निग्रह है नहीं, जिसका मन निग्रह होगा भैया, समझ में आ गया कि शरीर तो सेवक है ना, तो स्वामी की जगह अपना शरीर का फोटो पूजा कराएगा। अगर सेवक है तो सेवक का काम है सेवा। आप लोग भी वेद पढ़े हैं, जान जाइए। सेवक धर्म कठिन जग जाना, अयागम निगम पुराण बखाना। क्योंकि सेवक धर्म में, सेवक धर्म जो है उसमें ममता, द्वेष, राग रोष ममता, राग रोष ईर्षा मद मोह, अजनि सपने हुई के बस हो। ममता, रोष, रोष मतलब कि ऐसा क्रोध जो दूसरे का नाश कर दे, वो वाला समझाओ बदे भाई, ठीक बा, भाव बदे। <clears throat> राग रोष ईर्ष्या जलन, राग मतलब लगाव, लगाव जो संसार में बा लगाव नहीं बा, हाँ, उनमें लगाव का जगह सबके अंदर तो जीव आत्मा बा तबे ने सब अलग अलग जीव बा, तो उनमें न तो लगाव रखे के बा और न तो क्रोध करे के बा, न तो जलन बा, और ओकरे बाद मद घमंड के जगह नहीं बा।
राग मतलब लगाव। हम्म।
और मोह माने इंद्री और इंद्री से संबंधित शरीर का जो भी मोह माने ऐसे समझ ले कि ऐसी वस्तु जो स्थिर न हो उसके पीछे दौड़ना। और श्री राम जी के आगे जो है कोई भी यहाँ रूप का नाम यहाँ स्थिर होने वाला जो सेक्स से उत्पन्न होते हैं। हाँ हाँ
अच्छा महाराज जी, ईर्ष्या, द्वेष और जलन
हाँ, ये तीनों अलग बा।
तीनों अलग है, कुछ मिलता जुलता ही लग रहा है।
हाँ, मिलता है, मिलता है, लेकिन इसमें अंतर है। एक तो ईर्ष्या होता ना कि वो थोड़ा हल्का बा यार, वो बड़ा बढ़िया जो है। <laughs> हाँ, और अब एक के बाद कि वो जलन पैदा कर दे, एक के बाद कि खाली देखला लेकिन प्रभाव उतना ठीक ना, और एक के जलन पैदा कर दे। और द्वेष ये हो कि जहां मिले नहीं कि मारे नहीं
अच्छा
थोड़ा। तो कहे के तात्पर्य बा कि जब ये शरीर सेवक बा तो सेवा होता, लेकिन कर्ता भाव न।
न
चल थोड़ा सा इतना के रोक दे तो के समझो, फिर बातचीत करल जाई। हाँ, बहुत अलग बा। <clears throat> तो क्या हुआ कि जो यह बात सब प्रभु शिव जी कह रहे हैं कि <clears throat> जो यह शुभ चरित्र जान सकता है, जान जाए, तो समझ लीजिए उस पर श्री राम जी की बहुत बड़ी कृपा, क्योंकि परमात्मा तत्व एक ही है ना, उसमें भेद करना, हाँ, वो बिल्कुल जो है। और होता क्या है कि अब ये जो वासनाएं हैं, तीन ठो जो है तृष्णा है, धन, वंश या चेला, नाम और पूजा प्रतिष्ठा।
यही में सब जो है तितिर बितिर हो जाते हैं, बाहर होता है ना। लेकिन योग अग्नि प्रकट करना होगा, वो इतना आसान। सब कर्मों के जब फूंक देंगे तो ममता मोह जल जाता है, खत्म हो जाता है। और ये सब काम नहीं कर पाए, कलयुग का कुछ ऐसा प्रभाव रहा तो लोग साधना किए, जब नहीं पहुंच पाए तो बोल दिए नहीं होता है, है ना? क्योंकि शिव स्वरूप बनना होगा। शिव स्वरूप यानी कि बिल्कुल जो है गुणातीत नहीं, वो रजो सतो तमो के बाहर।
हाँ
अगर संत की अवस्था है, अगर इच्छा से बुद्धि को बांध दिए, विचार करिए, तो बुद्धि वह अनंत हो सकती है
जी हाँ जी। नहीं।
नहीं नहीं तो कहाँ आनंद होगी।
नहीं। और यहाँ पर देखिए कलयुग का है सब तो ठीक। तो कहते हैं कि इस बात को जान जाइए, प्रभु अवतार लेते हैं और भक्तों के लिए, ब्राह्मणों के लिए, गाय के लिए और धरती के लिए। भगत भूमि भूसुर सुरभि और सुरहित लागी कृपालु, देवताओं के लिए, ठीक ना। नहीं तो जब इच्छा रहित है तो उनको क्या जरूरत है धरती पर आने की, जब इच्छा नहीं बा। लेकिन जब भक्त लोग उनके सहारे बा, सेवा देता,
भार हरण करे तो
ठीक। तो तेही अवसर जो जेही विधि आवा, दीन भूप जो जेही, हाँ, तेही अवसर जो जेही विधि आवा, दीन भूप जो जेही मन भावा। गज रथ तुरग हेम को गोहीरा, दीन्हे नृप नाना विधि चीरा। और कहते हैं <clears throat> कि इस अवसर पर जो जिस प्रकार से आया और जिसके मन को जो अच्छा लगा, वो राजा दशरथ जी सब कुछ देते हैं। वो दसों इंद्रियों को जीतने वाले पुरुष रहे। उतना बड़ा पुण्यात्मा कभी उत्पन्न, ठीक नहीं। अब जहाँ हम पिता परमात्मा उतार ले तो उसे बड़ा पुण्यात्मा बाबा है। और कहते हैं, और पुण्य का आधार ही होता है सत्य। बिना सत्य के पुण्य कर्म हो ही नहीं सकते। सत्य ही पुण्य का आधार है और पाप का आधार है असत्य। ऐसे समझ ले तो भवा असत्य के रास्ते पे चलबे तो शांति और सत्य के रास्ते पे चलबे तो साफ साफ बात बात जौन अपनावा को अपना ले।
शांति।
<laughs> और जब तक सेवक भाव के स्थिर न करबे तब तक शांति के रास्ते पर अहम भाव से अगर बदा बा कि हम हई अलग से, अलग से के बा सदने अंदर से देख के बाई, अरे भाई जे भी झूठ बोला था सभी के बुद्धि के पता लग जाता।
तो अगर मेमोरी में जौन कुछ रही चिप में, चाहे ये मोबाइल में लगाओ चाहे दूसरे में लगाओ, एक में एक के बात बजी ने तो सभी की तो बात पता लग जाता।
बिल्कुल
ध्यान तो बस रुका था नहीं ना, ठीक ना। अब होगा तो उसे लगा मेरा रुमाल जो के तरह जो उन्होंने जहाँ से दिशा मौका मिला कोई में, वैसे ही देखा कभी प्राइमरी स्कूल में जब गए हुए तो जब तक मास्टर साहब नहीं आल ना तब तक बड़ा चौचौ चौचौ करिए और जिसेंगे ये सब ठीक। तो कहते हैं कि हाथी, रथ, घोड़े, सोना, गाय, हीरे और भांति भांति के वस्त्र राजा जी सबको न्यौछावर। तो मन संतोषे सबनी के। अब बीरबल भाई सोचा था वो मौका नहीं मिला हमें। नहीं ठीक है यार, सुन कर समझ जा जाना, मनवा के संतोष देवे के पड़ल और का। तो मन संतोषे सबनी के अजह तह देही असी सकल तनय चिरजीवहूँ तुलसीदास के। राजा जब सबके मन को संतुष्टि देते हैं तो जहां तहां लोग आशीर्वाद दे रहे हैं, परम पिता परमात्मा को भी आशीर्वाद दे रहे हैं और कहते हैं कि अब तुलसीदास जी भी अब लिखते हैं अपना कि तुलसीदास के स्वामी यानी सब पुत्र चारों राजकुमार चिरंजीवी और दीर्घायु। ठीक ना। देखा जीव का अलग बा, जीव का जो नीति बा वो अलग बा और परमात्मा के नीति उन्हें तो कोनो वहाँ अमल बा, उन्हें तो कहीं मल बा नहीं, वो तो जौन करे चाहिए आदर्श कर दी है तुरंत, है ना।
बिल्कुल।
और वैसे ही एक शरीर के बनावे के नीति बा, जब साधना करबे तो वैसे ही जैसे कि अगर उपदेश देता है कि प्रभु तो निरंजन है, निरंजन माने माया रहित, तो इसका अर्थ अगर आप बैठ करके बात बोल रहे हैं तो माया के घेरे में आपका चित्त नहीं होना। अगर आप माया के घेरे में तो यह उपदेश देने के अधिकारी नहीं है।
नहीं
अगर कहते हैं कि प्रभु अद्वैत है तो फिर आपके जैसा कोई नहीं होना चाहिए धरती पर, क्योंकि एक ही कोई होगा। इच्छा रहित, माया रहित, दो चरित्र गुरु के अवस्था में है तो निजी इच्छा का जगह अनंत की अवस्था में रहिए ना।
नहीं
और अनंत की अवस्था अवस्था में रहेंगे तो समझ लीजिए कैसे होगा। जो कहते हैं कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर, पहले पढ़िए कि ब्रह्मा जी भी गाते हैं, ब्रह्म प्रभु की स्तुति करते हैं, ठीक ना, शिव जी भी स्तुति करते हैं, विष्णु जी पूर्ण विरक्त है। तो ब्रह्मा, विष्णु और शिव जी का चरित्र पहले धारण करें। इच्छा रहित माया रहित होइए, तब कहीं जाके उपदेश के लायक बनेगी ना। कहाँ ऐसा पाखंड चल रहा है, पूरा धरती ये समय जो अवस्था बा भाई, पूरी धरती इस समय कपट के जाल में जकड़ी जा चुकी है। एक व्यक्ति नहीं है जो कि गुरु के जगह बैठने का अधिकारी हो। काहे की स्थिति बा कि संत की जो व्यवस्था होती है वो बिल्कुल अनंत है ना, और संत का कोई नाम या घर नहीं होता, नाम या घर नहीं होता। जिसे संसार में समझे बदे अगर जो है कि भगवान समुंदर बा, समुद्र से तो पूरा बादल और चारों तरफ होता ना, तो संत होते बादल, बारिश किए आगे बढ़े, बादल के कोनो होला घर, यहाँ बादल करें तो जा करके जो ना कि चला घरे खाओ क्या और फिर दूसरे जगह जा, होला कहीं नहीं ना। कहे कि संत यही तो व्यवस्था बा कि निजी इच्छा से अगर बधल हबे तो देख ले मचा गैया के बांध कितनो बड़ा रस्सी से बांध, लेकिन कितनो से अगर बांधे बा तो वही के चारों ओर नाची। चाहे मीठी बाणी बोलिए चाहे कुछ भी करिए, जो कुछ आपके अंदर नहीं है वह बोलने के आप अधिकारी नहीं है। ये ना जो चीज बटले नहीं बहुत देवे कैसे, खाली कहे सो जाई भाई, चरित्र में होई तब न लोग देखिए। और खूब बड़का एकदम किला बनाए बा, गाड़ी बंगला रखे बा, तो जइहे तो वहाँ लालच आई कि त्याग आई, विचार करके देखो। अगर गईला गुरु किया और गुरु का चरित्र देखला, विचार करे, बड़ा बारीक बात सब समझे ना। क्योंकि ये समय अब जो त्याग तपस्या का व्यवस्था रहा, अब सब जने रिद्धि सिद्धि में फंस गए। आठों सिद्धि नौ निधि के जे तिनका की तरह त्याग कर दो के जाके विरक्ति मिली। और ये पहला पुरुष तत्व भाई, बिना वैराग्य के योग कैसे हो सकल बतावे। ये तो जब अष्टधा प्रकृति के बहरे बैन, तो अगर यही प्रकृतिया में रिद्धि सिद्धि सब बने, कहिए तात सो परम विरागी, अत्रिन सम सिद्धि तीन गुण त्यागी। तीनों गुण रिद्धि सिद्धि सबका त्याग कर तब जाके वैराग हुई, तब आप योग का अधिकारी बन गए। और यहाँ कोई अहंकार छोड़े वाला
नहीं बा।
देखो,
तो ये सांसारिक जीवन में महाराज जी।
अब ध्यान दे, अब यही के साथ यहाँ विचार, यहाँ वाणी के विराम दे देते, फिर बातें कर लेते ही। तो इसी वाणी के साथ बोलिए सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, और मोहन भाई सहित सभी भक्तों की जय। हर हर महादेव। हरि ओम, हरि ओम।
जय श्री राम।